Hey guys, welcome back to my channel GyanLok Art and Craft. Guys, आज सीरीज का पांचवा दिन है और इस वीडियो के माध्यम से हम लोग एक बहुत ही आसान और बहुत ही खूबसूरत तरीका painting का सीखेंगे, जो कि देखने में भी काफ़ी खूबसूरत लगेगा और बनाने में भी काफ़ी आसान होगा। सो, यदि वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कमेंट शेयर अवश्य कर दीजिएगा और यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन भी दबा दीजिए और बन जाइए मेरे इस प्यारे से ज्ञानलोक फैमिली का एक प्यारा सा सदस्य। गाइज, यदि आप इस सीरीज़ का क्लास वन टू थ्री और फोर नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक मैं दी हूँ, पहले उस वीडियो को देखिए, उसके बाद इस वीडियो को देखिए तो ज़्यादा समझ में आएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इस वीडियो के माध्यम से आज हम लोग सीखेंगे डबल शेड, क्योंकि हम लोग direct shade, wet shade and dry shade सीख चुके हैं। सो आज सीखेंगे डबल शेड। तो ये है मेरा आज का design. इसको बनाने के लिए सबसे पहले लीफ को लाइट ग्रीन कलर से फिल कर देंगे। यदि आपके पास लाइट ग्रीन कलर ना हो तो वाइट कलर में थोड़ा सा ग्रीन कलर मिक्स कर देंगे तो आपका लाइट ग्रीन कलर बन जाएगा। आप चाहें तो थोड़ा सा उसमें येलो कलर भी ऐड कर सकते हैं। इसी प्रकार से दूसरे लीफ को भी फील कर लेंगे। फ्रेंड्स, यदि वीडियो अच्छी लगे तो लाइक अवश्य कर दीजिएगा, क्योंकि आपका एक लाइक हमारे लिए बहुत मायने रखता है। मुझे भी पता चलता है कि कितने लोगों को हमारी वीडियो पसंद आ रही है। सो लाइक अवश्य कर दीजिएगा। फील करने के बाद जब लीफ थोड़ा सूख जाए, यानी सुखाएंगे नहीं, जब तक दूसरा लीफ फील करेंगे तब तक पहला सूख जाएगा। उसके बाद यहाँ पे ग्रीन कलर से बीच से लाइन करेंगे। मैंने यहाँ पे सेप ग्रीन लिया है, यानी कि कोई भी डार्क ग्रीन कलर यूज कर सकते हैं। और लाइन करने के बाद हल्के हाथों से ऊपर के तरफ शेड देंगे इस तरीके से। फिर ऐसे ही नीचे वाले पार्ट में अपोजिट डायरेक्शन से शेड देंगे। देखिए इस तरीके से नीचे से भी शेड देंगे तो एक बहुत ही प्यारा सा लीफ बनेगा। इसी प्रकार से दूसरे लीफ को भी बना लेंगे। फ्रेंड्स, आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि वीडियो देखने के बाद प्रैक्टिस अवश्य कीजिए, क्योंकि प्रैक्टिस यदि आप नहीं करेंगे तो फिर आपको परेशानी होगी painting सीखने में। वीडियो देखने के बाद प्रैक्टिस कीजिए और मेरा यकीन मानिए कि आप यदि इस सीरीज़ को फॉलो करते हैं और प्रैक्टिस भी करते हैं तो आप आसानी से किसी भी प्रकार के painting कर लेंगे। Painting के इस तरीके को सीखने के लिए वीडियो को अंत तक देखिएगा, क्योंकि अंत में बहुत ही प्यारा सा एक लुक आएगा। सो वीडियो को अंत तक देखिएगा।
और design के जो डंठल है उसको डार्क ग्रीन कलर से बनाएंगे। गाइस, क्या आप लोगों के पास मेरे हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन पहुंच पाता है? मेरे एक सब्सक्राइबर हैं, उन्होंने कमेंट किया था कि मेरे पास आपके वीडियोस का नोटिफिकेशन नहीं पहुंच पाता है, जबकि मैंने सब्सक्राइब भी किया है और बेल आइकन भी प्रेस किया है। तो आप लोग कमेंट करके बताइए कि आप लोग के पास पहुंचता है या नहीं, ताकि मैं अपने सेटिंग को सुधार सकूं। तो चलिए अब फ्लावर बनाते हैं। फ्लावर को बनाने के लिए सबसे पहले तो प्रत्येक पीटल को वाइट कलर से फिल कर देंगे इस तरीके से। सभी पीटल्स को फिल करने के बाद नीचे वाले पार्ट में और ऊपर वाले पार्ट में ब्लू कलर का यूज करेंगे और उसके बाद उसे मिक्स कर देंगे इस तरीके से। इस तरीके से हल्के हाथों से सेट देते हुए उसे मिक्स कर देंगे। और यदि इस तरीके से आप कोई भी design बनाते हैं तो बहुत ही प्यारा सा लुक आता है। आप खुद ट्राई करके देखिए। आप ब्लू कलर के जगह पे कोई भी डार्क कलर ले सकते हैं, जैसे कि रेड ले सकते हैं, ऑरेंज ले सकते हैं। मैंने यहाँ पे ब्लू कलर लिया है, आप अपने मर्ज़ी से जो कलर चाहें ले सकते हैं। और इसी तरीके से सभी पीटल्स को बना लेंगे।
कली भी इसी तरीके से बनाएंगे। सबसे पहले वाइट कलर से फिल कर लेंगे, उसके बाद नीचे ब्लू कलर लगाकर हल्के हाथों से मिक्स कर देंगे। और बीच का जो खाली पार्ट है उसमें लाइट ग्रीन जो बनाए हुए हैं उसका यूज करेंगे इस तरीके से, और बीच में थोड़ा सा डार्क ग्रीन का यूज करेंगे इस तरीके से, और उसको मिक्स कर देंगे। तो ये है इस design का फाइनल लुक। मुझे तो ये बहुत ही खूबसूरत लग रहा है। आप कमेंट करके बताइए कि आपको painting का ये तरीका कैसा लगा और ये design आपको कैसा लगा। फ्रेंड्स, यदि अभी तक आप हमारे वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो प्लीज़ अब तो लाइक कर दीजिए। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में इसी प्रकार के एक खूबसूरत design के साथ। तब तक आप हमारे वीडियोज़ को देखते रहिए और प्रैक्टिस करते रहिए। Thanks for watching, bye bye.